वेल्कम बैक तो स्टॉक मार्केट हिल जैसा कि आप सभी ने देखा होगा शुगर सक्टर आज के दिन काफी तेज देखने को मिले हैं उसके बीछे रीजन भी आई हूप आप सभी को बता होगा वली के कार्ड जो भी चीनी है गेहू है उनकी प्राइज बड़ी है दस से तेर सेक्टर है वो काफी हमें तेज देखने को मिले हैं तो जो भी स्टॉक्स हैं इसलिए वो भी तेज देखने को मिले हैं क्योंकि जब स्टॉक्स तेज रहेंगे तो उनी का समावेश मिलकर के सेक्टर बना होता है जब स्टॉक्स तेज रहेंगे तो सेक्टर तेज रहेगा इ तो के। आपको बता हूंगा तो आछके हैं Socks Zahlen चार्ट पर आप देखिए यहां पर जो टाईंड फ्रेम आपको देख रहा है वह Weekly देख रहा है अब मैंने यहां पर आप देख सक्थे ही अभी दो लाइन 0 है लेकिन आप देखे 3 हैं आपके सांदो अब सबसे पहले जो जो tilted line है इस पे focus करिए जिसे हम technical word में कहते है trend line इस पे focus करिएगा तो बहुत लोग का यहां पे मानना यह होगा जो buyers होंगे वो यह सोच रहा होंगे कि यहां से जो stock है उस इस trend line का breakdown दे दिया यहां पे trend line में breakdown दे दिया इसका मलब क्या है कुछ लोग को ल अब मैं आपको बताने वालों दूसरा point जो कि सबसे important है आपने यह तो देख लिया कि यह trend line का breakdown हो चुका है यहां पे stock नीचे आ चुका है लेकिन आप यह चीज़ यहां पे देखे कि almost यह जो level था यह time पे resistance था लेकिन अब यह क्या बन चुका एक support क्योंकि इसी level के आसपा जो है stock ने यहां पे support लिया है यहां पे भी लिया था और यहां पहली बार लिया था resistance तो resistance support बन गया है और almost तीन बार जो है इस level की testing हो चुकी है इसका मतलब क्या है इसका मतलब simple सा यह है कि यह जो level है 44.75 यह काफी important है और यह अब बन चुका है support इसलिए stock ने बहुत अच् बेरिश जो की trend line हो चुकी है नीचे के तरफ breakdown लेकिन जो दूसरे तरह के लोग है जो की सोच रहे हैं कि यहां पे stock जो है अभी भी support ले रहा है इसका मतलब अभी भी इसमें bullish activity बची हुई है यहां पे अभी भी लोग फोड़े से bullish सोच रहे हैं जो एक तरह के लोग है जो क काफी अच्छा support है अब अगर यह दोनों लोग अगर बेरिश होते हैं तो यह stock नीचे जाएगा ध्यान से समझेगा पहले पहला बंदा जो है वो तो बेरिश है पहला बंदा बेरिश है लेकिन दूसरा बेरिश कब होगा अब यह समझ लिए जब यह trend line break हो जाती है तब बे तो और भी लंबी selling आपको देखने को मिन सकती है ठीक है यह चीज आए हो आपको समझ में आ गई है तो यह तो आपको समझ में आ गया कि आप यहाँ पे आपको buying के लिए देखना चाहिए यह selling लिए देखना चाहिए आपको यह simple answer मिल गया कि अभी confusion है neutral अभी आपको रहना है क्योंकि यहाँ पर कुछ लोग को लग रहा है कि यहां से गिरने वाला है कुछ लोग अभी भी सोच रहे है कि इसमें हो सकती क्योंकि यहाँ पर support देख रहा है अब स्टॉक बढ़ता है तो वहाँ पर एक टाइम पर जरूर स्टॉक थोड़ा सा हॉल्ड करता है तो मेरे साब से आपको यहाँ पर यहाँ पर तीजी में नहीं करना चाहिए हो सकता है कल के दिन या नेक्स्ट रेडिक सेशन में स्टॉक अच्छा जंप लगा दे एक अच्छा बिग ग्रीन केंडल बन जाए लेकिन उसके बाद क्या होगा उसके बाद स्टॉक फोड़ा सा जरूर यहाँ पर हलका हलका सा डोजी टाइपा केंडल बनाएगा उससे क्या होगा वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग होगी और जब प्रॉफिट बुकिंग होगी उसके बाद यहां पर फिर से एक अच्छी रहली आएगी तो मेरे साब से स्टॉक में अभी आपको बेरिश नहीं रहना चाहिए लोग न्यूट्रल है लेकिन मैं इसमें बुलिश हूँ तो कि शुगर सेक्टर तेज है एक्सपेंशन औरेडी बढ़ चुका है गवर्मेंट भी शुगर से से काक्तर तो कि यहांब बहुत पर चाहिए तो को ऐना शुक कर सकते हैं तो कि वहां से ऐक अच्छी रहां रही है कि स्टॉक्ष के शपक्रत कि चला जाएंगा मेरे साथ से बिल्कुल इसमें अगर आपने बाय करके रखा तो सेल आपको नहीं करना चाहिए सेल आपको बिल्कुल नहीं करना है सेल कप करना बता दिया जब यह 44.75 की नीचे आता तब सेलिंग के लिए देख सकते हैं बाकी फाइनल डिसीजन आपका ही होगा आई होप रेनो का शुकर के बारे में हर चीज मैंने आपको काईदे से समझाई होगी इसके टेकनिकल चार्ट के थूरू हर एक चीज मैंने बताई होगी वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू करेगा चैनल को सब्सक्राइब करेगे म देल ते नेक्ष देम तब तक देल धन्माट